अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AsfazHomeCooking में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके साथ pizza sauce की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसको मैं बिल्कुल परफेक्ट मेजरिंग के साथ बनाऊँगी। इस रेसिपी को देखने के बाद आपको जितनी भी क्वांटिटी में pizza sauce रेडी करनी है, आप बिल्कुल इजीली रेडी कर सकते हैं। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये एक किलो टमाटर हैं, जिसके मैं टॉप हटा दूँगी, रिमूव कर देंगे टॉप को। मैं एक किलो टमाटर से pizza sauce रेडी कर रही हूँ। अब इस टमाटर की मैंने चार पीसेस कर लिए हैं। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं, चाहे आप एक टमाटर में से दो पीसेस भी काट सकते हैं। रफली शेप में किसी भी तरह से आप इसको काट सकते हैं। ये एक किलो pizza sauce का फार्मूला मैं आपको बताऊंगी। सारे मसाले वगैरह जो इसमें स्पाइसेस ऐड किए जाएंगे वो एक किलो के हिसाब से होंगे। सारे टमाटर मैं इस तरह से कट कर लूँगी लंबाई की शेप में। इसके अलावा इसमें मैं दो स्मॉल साइज़ की अनियन को भी ऐड कर दूँगी। आप एक दरमियानी साइज़ की भी प्याज ले सकते हैं। अब इस प्याज को भी मैं दरमियान में से कट कर लूँगी। टोटल मैंने एक प्याज में से आठ स्लाइसेस किए थे। इसको इस तरह से दरमियान से कट करेंगे दो पीसेस में, और फर्दर फिर इसको हम मज़ीद इसको दो पीसेस में कट कर लेंगे। यानी टोटल आठ पीसेस मैंने इसके किए थे। बड़े बड़े पीसेस करेंगे इसके। दूसरी प्याज को भी हम इस तरह से कट कर लेंगे। अब इस प्याज की लेयर्स अलग कर देंगे, मुकम्मल से मुकम्मल तौर से अलग नहीं करेंगे। सारी प्याज को हम इस तरह से लेयर्स अलग कर देंगे। आप देख लें इसकी कंडीशन, मैंने कितनी लेयर्स अलग की हैं, सारी अलग नहीं की हैं। अब हम इसकी सॉस रेडी कर लेंगे। एक पैन में फोर टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। इसमें वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको तकरीबन थर्टी सेकेंड्स तक कुक करेंगे। हल्का सा इसको कुक करना है, ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। अब खुशबू आने लगी है तो इसमें हम टमाटर और प्याज जो हमने कट करके डाल दिए थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको ऐड करने के बाद भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
इसके बाद मैं इसमें केचप ऐड कर दूँगी। वन कप केचप ऐड करेंगे। वन टीस्पून इसमें नमक ऐड करेंगे। वन टीस्पून इसमें मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की है। वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। इसमें ओरेगनो पाउडर ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून और वन टेबल स्पून इसमें थाइम ऐड कर देंगे। इसके अलावा वन टेबल स्पून इसमें ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे, ब्लैक पेपर पाउडर और फोर टेबल स्पून इसमें सिरका ऐड कर देंगे, वाइट विनेगर। ये सारी मैं आपको वन के जी की मेजरमेंट बता रही हूँ और अगर आपको क्वांटिटी कम करनी है, आप हाफ़ के जी टमाटर के बना रहे हैं तो आप सारे मसाले इसमें से हाफ़ कर दीजिएगा। बिल्कुल परफेक्ट मेजरिंग है, इसे ज़रूर बनाइएगा, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कितनी ज़बरदस्त ये सॉस रेडी हुई थी। सारे स्पाइसेस मिक्स करने के बाद इसको हम कवर करके रख देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। अभी आप देख लें कुछ मिनट ही हुए हैं और ये टमाटर भी पानी रिलीज़ कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे ही कुक होना शुरू हो गए हैं। तो अब मैं इसको कवर करके रख दूँगी टेन मिनट्स के लिए। टेन मिनट्स गुजर चुकी हैं, इसको चेक कर लेते हैं। अब देख लें अब इसकी कंडीशन, टमाटर ने भी काफ़ी ज़्यादा पानी रिलीज़ किया है। मैं दरमियान दरमियान में भी इसको चेक करती रही थी, इसको छोड़ेंगे नहीं, बिल्कुल इसको चेक करते रहेंगे। आप देख लें प्याज भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, क्योंकि गरम गरम ही ग्राइंड करेंगे, इसको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम ऐसे ही ग्राइंड कर लेंगे। एक ग्राइंडर जग में मैं सारा सॉस ऐड कर दूँगी। सारा सॉस ऐड करने के बाद इसको आप ग्राइंड करेंगे। अब जी ग्राइंड हो चुका है, मैं आपको इसकी कंडीशन दिखा देती हूँ, काफ़ी अच्छा ग्राइंड हो चुका है। तो अब मैं इसको उसी कढ़ाई में पोर कर दूँगी जिसमें मैंने ये सॉस रेडी किया था, क्योंकि मुझे उसको कुक करना है, थोड़ा सा थिक करना है, मुझे अभी इसमें पतला लग रहा था, तो इसको मैं अब कुक करूँगी। तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। ग्राइंड करने के बाद भी इसका कुक करना ज़रूरी है। मीडियम फ्लेम पर इसकी कुकिंग करेंगे और चम्मच हम चलाते रहेंगे साथ साथ।
इसमें मैं अब फूड कलर ऐड कर दूँगी, red food colour two pinches के बराबर। ये डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, मिक्स करते रहेंगे, साथ साथ कुक करते रहेंगे तो ये थिकनेस की तरफ चली जाएगी। अब आप इसको देख लें, पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा ये थिक हो गई है, इसका पानी भी ड्राई हो रहा है। तो अब ये हम इसको ठंडा करेंगे, ठंडा रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे और मज़ीद ये थिक हो जाएगी। इस वक्त मैं इसका फ्लेम ऑफ कर दूँगी और इसको रूम टेम्परेचर पर फ़ैन में इसको ठंडा कर लेंगे। एक बॉल में मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ, कढ़ाई में मैं इसको ठंडा नहीं कर रही क्योंकि कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है, तो बॉल में ही ठंडी हो जाएगी जल्दी। इसको आप ठंडा कर लेंगे, किसी एयर टाइट बॉक्स में हम इसको या जार में इसको हम कवर करके रख देंगे। आप इसकी कंडीशन देख लें, ठंडी हो चुकी है, थोड़ी सी नीम गर्म है, बिल्कुल हल्की सी गर्म है। तो देख लें थिक भी हो गई है काफ़ी ज़्यादा। तो अब मैं इसको मैं एक जार में ऐड कर दूँगी। इसको आप बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। एक महीने तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती है और इसका जायका भी चेंज नहीं होता है। आपको जिस वक्त भी पिज़्ज़ा बनाना हो आप इसको आधे घंटे से पहले बाहर निकालते हैं फ्रीज़र से, तो आप इस तरह से बहुत इजीली पिज़्ज़ा बना सकते हैं। इसके अलावा आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। अभी थोड़ा सा बच गया था तो मैं इसको छोटे वाले जार में ऐड कर दूँगी। ये बिल्कुल perfect pizza sauce ready हुई थी, परफेक्ट मेजरिंग के साथ। आप इसको ज़रूर बनाइएगा और अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। इंशाल्लाह आपको ये पसंद आएगा। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ दोबारा आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।